हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है सालगिरह। कैसा लगा सरप्राइज? बहुत ज़्यादा खूबसूरत। ये आइडिया आपको आया कैसे? मुझे तो कहा था कि पैसों की कमी है, इसलिए कुछ नहीं दे पाऊँगा, सब मैनेज हो जाता है, अब आप पहना भी दो। धीरज प्यार से अपनी पत्नी को हार पहनाने लगा जो उसने सालगिरह पर सौम्या के लिए लाया था। अब तो नाराज़ नहीं होना? बिल्कुल नहीं, शादी की पांचवी सालगिरह है, आपको कुछ तो देना ही था और ये हार तो बहुत ही सुंदर है। आज शाम में यही पहनकर बाहर चलूँगी डिनर पर, चलिएगा ना? हाँ क्यों नहीं। सौम्या बार बार आईने में खुद को देखकर खुश हो रही थी। मज़ा आ गया, अब सभी को दिखाऊंगी। सौम्या बाहर आकर लंच की तैयारी करने लगी। उसे अपना हार सभी को दिखाना था, इसलिए उसने हार उतारा भी नहीं। पूरा घर मेहमानों से भरा था। सभी ने फैसला किया था कि दोनों की सालगिरह बहुत धूमधाम से मनाई जाएगी। वाह बहू, बहुत प्यारा हार है। हाँ भाभी, कितनी प्यारी लग रही आप। सौम्या अपनी तारीफ सुन सुनकर बहुत खुश हो रही थी। दीदी, ये हार कब लिया? आज तो सास बहू दोनों पार्टी में छा जाएंगे। सौम्या की नज़र अपने सासू माँ पर गई, जो एक नया हार और नई साड़ी में बहुत प्यारी लग रही थी। ये सब देखकर एक पल में ही सौम्या का मूड खराब हो गया। वह तुरंत सब कुछ छोड़ अपने कमरे में आ गई। धीरज ने दूर से उसे जाते हुए देखा तो वह समझ गया कि ज़रूर कुछ गड़बड़ है। क्या हुआ सौम्या, अभी तो सब ठीक था, अचानक ऊपर क्यों आ गई? माँ जी को आज ही साड़ी और हार देने की क्या ज़रूरत थी? और मेरी साड़ी कहाँ है? सालगिरह मेरी है, उनकी नहीं। क्या बोल रही हो, कुछ पता भी है? बच्चों से भी बचकानी हरकत कर रही तुम। क्या मुझे अपनी माँ को गिफ्ट देने का भी हक नहीं है? है, पर आज ही क्यों दिया, कल देते, परसों देते। सभी मुझे देख रहे थे, मेरी तारीफ कर रहे थे, पर माँ के आते ही सब उन्हें ही पूछने लगे। हद है, माँ क्या नई साड़ी और हार पार्टी के बाद पहनती? ये उनका ही फैसला था कि हमारी सालगिरह धूमधाम से मनाई जाएगी और वे ही तैयार ना हो तो कैसा लगेगा। पर पैसों की कमी थी तो इतने पैसे कहाँ से आ गए? माँ को गिफ्ट देने के लिए पैसे की कमी होती है क्या? मैं प्यार से दोनों के लिए गिफ्ट लाया और तुमने तो सारी खुशी ही बर्बाद कर दी। हार पहना है पहनो, आगे तुम्हारी मर्जी। धीरज गुस्से में नीचे चला गया। सौम्या भी चुपचाप बैठी रही। भाभी चलिए, सभी बुला रहे। सौम्या नीचे जाने को हुई पर तभी वह रुक गई। क्या ऐसा चेहरा लेकर नीचे जाऊं? शायद मैं ही कुछ ज़्यादा बोल गई, पर मेरे आगे किसी और की तारीफ हो ये मुझे पसंद नहीं है, इसलिए मैं ओवर रिएक्ट कर गई और आज के दिन को ख़राब कर दिया। अभी जाकर इनसे माफ़ी मांग लूँगी और आज के दिन को ख़राब नहीं होने दूंगी। सौम्या नीचे आकर धीरज को ढूंढने लगी। सौम्या ने झट से धीरज के लिए चाय बनाई और उसके पसंदीदा नाश्ते के साथ चाय भिजवा दिया।
तभी धीरज का फ़ोन बजा। हेलो, मैं बोल रही, मुझे माफ़ कर दीजिए और ये चाय पी लीजिए। मुझे पता है आप बहुत नाराज़ हैं, मैंने बात ही ऐसी की, पर आज के दिन को ख़राब मत होने दीजिए। अगर आपने चाय पी लिया तो मैं समझ जाऊंगी कि आपने मुझे माफ़ कर दिया। सौम्या की आवाज़ में कंपन थी। धीरज समझ गया कि सौम्या को सच में पछतावा हुआ है। थोड़ी देर कुछ सोचते हुए धीरज ने चाय पी ली और सौम्या को देख मुस्कुरा दिया। सौम्या भी खुश हो गई। दोनों का खास दिन खराब होने से बच गया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।